हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT। और जैसे कि आप सबको पता है कि हमने अपना नया चैप्टर Determinants and Matrices स्टार्ट कर दिया है और आज से हम उसका बेसिक uh, क्या है वो देखने वाले, ठीक है। हम पहले स्टार्ट करेंगे Determinants से, ठीक है। जो Determinant पूरा का पूरा चैप्टर हम कंप्लीट कर देंगे, इसका, इस पे न्यूमेरिकल्स, इसकी, इसके बेसिक्स, प्रॉपर्टीज़ सब देख लेंगे और उसके बाद सेम चीज़ हम अप्लाई करेंगे Matrices पे, ठीक है। और जो फर्स्ट लेक्चर था उसमें हमने देखा कि कैसे रियल लाइफ में हम Determinants और Matrices का क्या यूज़ होता है, बहुत ही अच्छा वीडियो था। तो आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि आप सब जाके वो वीडियो देखें, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले सबको बता देना चाहता हूँ, this is our email address roadtoiit12@gmail.com। आप यहाँ पे हमें अपने डाउट्स, क्वेरीज और सजेशंस भेज सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ये हमने लास्ट टाइम देखा था, ठीक है। तो ओके, आज का पहला बहुत ही बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। हम अज्यूम कर रहे हैं कि ये जो भी ये वीडियो देख रहा है वो पहली बार Determinants चैप्टर पढ़ रहा है। अगर आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, आप सिर्फ JEE पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हो, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि सिर्फ एक बार आप ऊपर ऊपर से फटाफट टू एक्स स्पीड में चले जाइए, तो आपको क्या होगा कि आप, आपको पता चल जाएगा कि थोड़ा थोड़ा बेसिक से वो आपका रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो पहली चीज़ है कि Determinants ऑफ ऑर्डर टू, ठीक है। Determinants of order two, that means कि two rows and two columns. Okay, the arrangement of four numbers A one A two B one B two in two rows and two columns, जैसे कि मैंने आपको बताया कि दो रो और दो कॉलम में enclosed between two vertical line bars are is a determinant of order two। मतलब इस तरह से दो वर्टिकल बार हमने ड्रॉ किए और वहाँ पे चार नंबर सपोज के वन टू थ्री फोर, तो ये दो जो हॉरिजॉन्टल होते हैं उसे हम रो कहते हैं and the vertical one is column, ठीक है। तो दो row, row number one, row number two, column number one, column number two, ठीक है। दो रो दो कॉलम, तो वो हो गया Determinant ऑफ ऑर्डर टू, ठीक है। ओके, और इसकी वैल्यू क्या होती है, बहुत ही important. The value of determinant A one B one A two B two is defined as A one B two minus B one A two, that means cross multiplication of this A one into B two, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन माइनस लिखने के बाद इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ए टू बी वन। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए वन टू थ्री फोर लिया तो यहाँ पे क्या होगा, दिस इंटू दिस, मतलब four multiply by one minus three multiply by two, that is four minus six, that means कि माइनस टू। आई होप ये सबको समझ में आया होगा। इसी तरह से यहाँ पे एक और एग्जाम्पल लिया है, टू माइनस थ्री फोर सेवन, तो उसका मतलब क्या हुआ, आ, इसका Determinant क्या होगा, two into seven this into this, minus लिखने के बाद this into this, that means four into minus three, तो two into seven that is fourteen, minus लिखने के बाद माइनस थ्री इंटू फोर, तो माइनस माइनस हो जाएगा plus three into four that is twelve, तो मेरा फाइनल आंसर आएगा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। ओके, आ, बहुत ही सिंपल चीज़ है ये। अभी आगे देखते हैं आगे क्या बता रहा है। इसी तरह से हमारे पास है डिटर्मिनेंट ऑफ ऑर्डर थ्री, ठीक है। ऑर्डर थ्री मतलब कि यहाँ पे, आ, वहाँ पे क्या था, दो रो एंड दो कॉलम। ऑर्डर थ्री में होगा क्या होगा, three rows and three columns, ठीक है। आप अगर जे डबल ई के या इलेवन ट्वेल्थ साइंस के प्रॉब्लम्स उठा के देखो Determinants एंड Matrices के, तो Determinants में 99% प्रॉब्लम, प्रॉब्लम अगर 100% प्रॉब्लम मान के चले तो उसमें से 90% प्रॉब्लम होते हैं हमारे थ्री क्रॉस थ्री के एंड नाइन परसेंट प्रॉब्लम होंगे हमारे टू क्रॉस टू के, और बाकी वन परसेंट होंगे वो अलग में भी हो सकते हैं फोर क्रॉस फोर या डिफरेंट टाइप के, लेकिन मोस्टली होते हैं in three cross three and two cross two में से ही, ठीक है। These are standard determinants, इसमें से ही मोस्टली प्रॉब्लम्स बनते हैं। तो यहाँ पे हमने देखिए थ्री क्रॉस थ्री है, मतलब कितने एलिमेंट्स होंगे, three into three that is nine elements, total इसमें होंगे नाइन एलिमेंट्स। पिछले वाले में कितने एलिमेंट्स थे टोटल, फोर एलिमेंट्स। इसी तरह से अगर मुझे कोई बोले कि फोर क्रॉस फोर डिटर्मिनेंट, तो उसमें कितने एलिमेंट्स होंगे, सिक्सटीन एलिमेंट, ठीक है। आई होप सबको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे आ, हमने एलिमेंट अज्यूम कर लिए हैं A one, B one, C one, A two, B two, C two, A three, B three, C three, ठीक है। एंड उसको वर्टिकल बार में, बार के बीच में ऑर्डरली मैनर में लिखेंगे तो that will become determinant of order three. Here the elements in the horizontal lines are said form a row, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो हॉरिजॉन्टल्स है वो रो है। The three rows are denoted by R one, R two, R three. R मतलब रो, वन मतलब first row that is this one, R two मतलब second row that is this one, R three मतलब third row that is this one, ठीक है। R one, R two, R three. ये डिनो डिनोटेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रिप्रेजेंट करने में बहुत ही ईजी है इस वे में। सिमिलरली तीन है यहाँ पे कॉलम, तो this one is the first column, this one is the second column and this one is the third column. Column को हम रिप्रेजेंट करेंगे सी से, तो सी वन मतलब हो गया मेरा फर्स्ट कॉलम, ठीक है, C one, second column C two and third column C three, ठीक है, C one, C two, three, C three respectively. Okay, बहुत ही बेसिक चीज़ है ये। आगे बढ़ते हैं। अब बोला गया है मुझे कि the value of determinant this three cross three determinant की वैल्यू क्या होती है वो हमें पूछा गया है। तो उसकी वैल्यू हम तीन या चार तरीके से निकाल सकते हैं, लेकिन जो सबसे स्टैंडर्ड तरीका है वो अभी आपको बता रहा हूँ, आगे कैसे निकालना है वो धीरे धीरे बताता जाऊँगा। पहला जो सबसे स्टैंडर्ड तरीका है कि आ, सॉल्विंग बाय फर्स्ट रो, ठीक है। हमारे पास एक दो तीन, तीन रो है, तीन रो है और तीन कॉलम है, ठीक है। तो टोटल हमारे पास है छः रो एंड कॉलम। तो हम छः तरीके से इसको ओपन कर सकते हैं और हमारा आंसर हर बार सेम आएगा, याद रखना ये, ठीक है। आ, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ फर्स्ट तरीका बता रहा हूँ, आगे वाले जब प्रॉपर्टीज हम पढ़ेंगे तब मैं आपको छः के छः तरीके से सॉल्व करके दिखाऊंगा और आंसर हमारा हर बार सेम आने वाला है, ठीक है। तो जो पहला तरीका है उसमें क्या है, पहली रो से, तो पहली रो मतलब ए वन, तो आपको क्या करना है, ए वन लिखना है, ठीक है। ए वन जिस कॉलम और रो में उसको हाइड कर देना है। पहले इसको मैं मिटा देता हूँ, चलो ओके। तो ए वन आ गया मेरा, ए वन यहाँ पे है, ठीक है। तो वो कौन सी कॉलम में है, दिस कॉलम में उसको पूरा मिटा दिया। फिर आ, कौन सी कॉलम रो, रो में है, इस रो में, उसको भी मिटा दिया। सिर्फ इमेजनरी में मिटाना है। तो बाकी बचा क्या, ये वाला छोटकू, छोटकू मैंने लिख देता हूँ यहाँ पे B two C two B three C three, ठीक है, कोई नहीं। फिर आ, फिर से इसको मिटाता हूँ, देखिए ध्यान से देखना। फिर आता है मेरा बी वन, तो बी वन के लिए मैं माइनस लिखूंगा, बी वन लिखूंगा, ठीक है। अब मैं बी वन जिस रो और कॉलम में है उसको मिटा दूंगा, मिटा दिया, इस कॉलम में था, इस रो में था। तो अब मेरे पास क्या बचा, A two C two A three C three, ठीक है। This are two cross two matrices, okay. और उसके बाद मेरे पास बचा है, उसके बाद मेरे पास आ, आया सी सी वन, तो सी वन के लिए मैं प्लस सी वन लिखूंगा। और सी वन कहाँ पे है, ये कॉलम में, तो उसको मिटाया, इस रो में, तो उसको मिटा दिया। तो बचा क्या, इतना, मतलब A two B two A three B three, ठीक है, ओके। अब ये ए वन हो गया, इसका मुझे सिंप्लीफिकेशन पता है क्या होता है, this into this minus this into this, तो B two C three minus B three C two, अभी अभी हमने देखा टू क्रॉस टू का, इसी तरह से माइनस बी वन लिखने के बाद A two C three minus A three C two, then plus लिखने के बाद C one into A two B three minus A three B two, ठीक है। तो ये हो गया मेरा थ्री क्रॉस थ्री Determinants की वैल्यू। इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो जो आंसर आएगा वो इसकी ये Determinant की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। ये देखो, ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीके से याद रखना है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो मिडल टर्म है बी वन में जब हम लिखते हैं तब वो यहाँ पे माइनस साइन आती है, ठीक है। तो ये हमने सिर्फ फर्स्ट रो से ओपन किया है, इसी तरह से हम सेकंड रो से, थर्ड रो से, फर्स्ट कॉलम, सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम से भी ये Determinant ओपन कर सकते हैं, मतलब उसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। आई होप सबको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, देखते हैं। One one two three one three one three two, okay. तो अब इसको फर्स्ट रो से हम सॉल्व कर रहे हैं, फर्स्ट रो से। तो पहले आता है एलिमेंट वन, तो एलिमेंट वन लिख लिया मैंने। अब वो कहाँ कहाँ है, तो मैं सोचूंगा कि ये रो में है तो इसको मिटाया, ये कॉलम में है तो इसको मिटा दिया, तो बचा क्या, one three three two, one three three two.
दो तीन लेक्चर, पाँच लेक्चर के बाद हम यहाँ से ये जो स्टेप है, ये Determinant है, वहाँ से हम सीधा लिखेंगे ये वाला स्टेप, सेकंड स्टेप, ये वाला स्टेप हम आ, नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट वन लिखेंगे और फिर डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे टू माइनस नाइन, तो दिस वन। और आ, ये माइनस भी लिख के हम डायरेक्ट कर सकते हैं इस तरह से कि one multiply by minus seven, फिर इसी तरह से आगे वाला। तो हम धीरे धीरे स्टेप रिड्यूस करते जाएँगे जैसे जैसे हमारी प्रैक्टिस बढ़ेगी, ठीक है। ओके, अभी के लिए देखो कि पहले मैंने क्या किया कि वन लिखा और वन ये रो में था और ये कॉलम में था, उसके अलावा क्या बचा वन थ्री थ्री टू, तो वो लिख दिया। फिर आ, फिर हमारे पास क्या है, कौन सा एलिमेंट है हमारा, नेक्स्ट एलिमेंट आ जाता है माइनस यहाँ वन है, ठीक है। तो सेकंड एलिमेंट है, सेकंड एलिमेंट में माइनस लिखते हैं हम, तो माइनस वन लिख दिया। ये कौन से रो में था, ये रो में, फर्स्ट रो में और सेकंड कॉलम में, तो उसको मिटा दिया। बचा क्या, three three one two, three three one two, okay. और उसके बाद हमारा आता है last element, that is by element number two, two आ जाता है, ठीक है। तो जो ये टू है वो कौन सी रो में है, ये रो में, और कौन से कॉलम में है, ये कॉलम है, उसको मिटा दिया तो बचा ये three one one three, three one one three. अब इसको सिंप्लीफाई करना है, वन वैसे का वैसा, two three two minus nine, two minus nine, minus लिखने के बाद वन, सिक्स माइनस थ्री, प्लस लिखने के बाद two into nine minus one, ठीक है। तो ये हो गया मेरा minus seven minus three plus sixteen, तो उसका सिंप्लीफाई करने के बाद आंसर आ जाएगा मेरा सिक्स। आई होप सबको समझ में आया होगा, ये बहुत ही एसेंशियल है। आ, मैं आप सबको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप सब इसकी प्रैक्टिस करें, ठीक है। मैं आप लोगों को आ, कुछ Determinants दे रहा हूँ अभी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं आपको Determinants दे रहा हूँ कुछ, तो आप उन सबकी वैल्यू निकाल के मुझे Comment करें। One two three four five six seven eight nine, इसकी वैल्यू निकाल के मुझे Comment करें। जितनी जितनी आप वैल्यू निकालेंगे आपकी प्रैक्टिस आएगी, ठीक है। फिर आ, क्योंकि इस सबसे मैं आगे कुछ प्रॉपर्टीज में जब पढ़ाऊँगा तब मैं कुछ इंप्लाई करना चाहता हूँ, तो प्लीज़ इस सब की वैल्यू निकालें और मुझे Comment करें। Zero zero one two three five one six seven, okay no problem. Then third one is zero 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 one three four eight nine seven, okay. And the last one, fourth one is one one one, then we have three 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 and then we have two five seven, okay. इन सब के Determinants की आप वैल्यू निकालें और मुझे Comment करें। इन सब में कुछ ना कुछ हिडन मीनिंग छुपा हुआ है जो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा, ठीक है। जब हम प्रॉपर्टीज ऑफ Determinant सीखेंगे तब, तो उसके लिए पहले है कि आप इन सब की वैल्यू निकालें, बहुत ईजी है निकालना। आपका पहला लेक्चर है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि निकालें हाँ, लेकिन आप, आप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पढ़ चुके हैं, then no need to do.
ओके, देखिए क्या लिखा है, determinant of order 3 can be expanded along any row और कॉलम। मैंने आपको पहले ही बताया कि 3 रो है और 3 कॉलम है, ठीक है। It can expand with any row any column, that is total 6 तरीके से ये एक्सपांड हो सकता है, ठीक है। Okay, if each element of row और a column, uh, of a determinant is 0 then its value is 0। ये यहाँ पे है, देखो आप ये वाला यहाँ पे देखो, अगर आप इसकी वैल्यू निकालोगे तो इसकी वैल्यू 0 आ जाएगी। आप सोच के देखो, 0, अ, ये पहला एलिमेंट ये है, ये वाला 0, 0 इंटू दिस, तो वो तो 0 इंटू दिस, तो ये तो 0 ही हो जाएगा। फिर 0 इंटू दिस तो वो भी 0 होगा, 0 इंटू दिस वो भी 0 होगा, तो ये 0 ही आएगा, ठीक है। तो वही लिखा है कि if each element of the row और कॉलम, सिमिलरली कॉलम में भी कहीं पे भी आपको तीन, अ, 0 साथ में दिख जाए, इस तरह से या इस तरह से, ये या ये, तो उसका वैल्यू होगा ऑटोमेटिकली 0, ठीक है। बहुत ही दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास है, अ, माइनर्स एंड कोफैक्टर्स, ठीक है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें भी कभी-कभी क्वेश्चंस बन जाते हैं। माइनर्स एंड कोफैक्टर्स, तो हमने एक स्टैंडर्ड, अ, डेल्टा मतलब कि Determinant लिया है यहाँ पे, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. ये किस तरह से आया? 1 1, तो आप देखो ये रो नंबर 1 में है और कॉलम नंबर 1 में है, तो इसे मैंने रिप्रेजेंट किया 1 1। यहाँ पे 1 मतलब नंबर, अ, किन, कौन सी रो में है ये, ये रो इंडिकेट करता है, और ये 1 इंडिकेट करता है कॉलम। तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है ए आई जे, जहाँ पे ith row and jth column. तो अगर कोई मुझे पूछे कि भैया, आ, ये एलिमेंट कौन सा है, तो देखो ये थर्ड रो में है और थर्ड कॉलम में, तो ये हो जाएगा ए थ्री थ्री, क्योंकि आई की वैल्यू भी होगी 3 और जे की वैल्यू भी होगी 3। आई होप सबको समझ में आया होगा। इसी तरह से ये देखो ए टू थ्री, तो ये कौन सी, अ, सेकेंड रो और third column, this is second row and third column, तो ए टू थ्री है, ठीक है। This is generalise way to represent a determinant. I hope सबको समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहला है माइनर। माइनर किसे कहते हैं और कोफैक्टर कैसे कहते हैं, बहुत ही छोटा सा डिफरेंस है, ठीक है। Uh, the minor of an element A I J is denote defined as the value of the determinant obtained by eliminating the ith row and jth column of delta. मतलब कि, मतलब कि जैसे जो हम कर रहे थे कि अगर मुझे ए वन वन का माइनर निकालना है तो ए वन वन कौन सी रो में है, इस रो में है तो उसको मिटा दिया, इस कॉलम में है तो उसको मिटा दिया, तो ये जो छोटा बच्चा बचा वो मेरा माइनर हो जाएगा, दिस इज माई माइनर, ठीक है। और इसकी वैल्यू हमें पता है this into this minus this into this, okay. इसी तरह से आप मुझे बताओ कि ए टू टू, ए टू टू का माइनर क्या होगा, ठीक है। ए टू टू के लिए पहले थोड़ा क्लीन करता हूँ इसको मैं।
अभी हमारा एम है ए टू टू पे, तो ए टू टू कौन सी रो में है, इस रो में, इसको मिटा दिया, इस कॉलम में तो इसको मिटा दिया, तो बचा क्या, A one one, A one three, A three one and A three three. तो इसका आंसर आ जाएगा A one one into A three three minus A one three into A three one. तो ये मेरा फाइनल आंसर बन जाएगा, ठीक है। So this is my minor. इसी तरह से हम नौ के नौ माइनर्स निकाल सकते हैं। कितने माइनर्स होंगे टोटल, नौ माइनर्स। कैसे पता चला, क्योंकि जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स उतने नंबर ऑफ माइनर्स। यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री है, थ्री क्रॉस थ्री में एलिमेंट्स होते हैं नौ, तो यहाँ पे बनेंगे नौ माइनर्स, ठीक है। आई होप सबको ये समझ में आया होगा। माइनर को इंडिकेट करते हैं हम एम आई जे से। आई मतलब number of nth ith row and jth column. तो अगर मुझे कोई पूछे ये क्या है, this is nothing but M two two, second row and second column, M two two है ये, this value is M two two. I hope सबको समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, find the minor of two in the determinant. तो यहाँ पे टू कहाँ पे है, पहले तो देखो टू यहाँ पे है, ओके। तो इसको, इसके लिए इसका माइनर फाइंड करना है, तो जो रो है उसको मिटा दिया, जो कॉलम है उसको मिटा दिया, तो बचा क्या, zero five six seven, zero five six seven. तो अब उसको सिंप्लीफाई करूंगा, this into this minus this into this, zero into seven minus five into six, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी। तो ये मेरा माइनर हो गया टू का। आई होप सबको समझ में आया होगा। आप लोगों का काम क्या है आज कि इसी तरह से मेरे, मेरे को नौ के नौ माइनर्स आप फाइंड करो, सबके माइनर्स फाइंड करो, ठीक है, और मुझे सबके माइनर्स Comment करो कि हाँ सर मेरे ये माइनर आए हैं, ठीक है। सबके माइनर फाइंड करो, three one four zero five one six seven, एक माइनर मैंने फाइंड किया है और आठ माइनर आप फाइंड करके मुझे बताओ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत ही सिंपल चीज़ है। इसी तरह से है हमारा को फैक्टर, सेम चीज़, कोई दिक्कत नहीं है, सेम चीज़, सिर्फ एक डिफरेंस है यहाँ पे कि हमें कंसिडर करना है यहाँ साइन वाला element, that is this minus I I plus J minus one to the power I plus J. ये साइन दिखाता है, ये साइन एलिमेंट जब हम इंट्रोड्यूस कर देंगे तब ये हो जाता है को फैक्टर। एम आई जे तो माइनर है ही, तो माइनर तो फाइंड करना ही है, उसके साथ उसका साइन एलिमेंट ऐड करना है, ठीक है। अब आपको मैं सारे के सारे के साइन दिखाता हूँ, ठीक है। पहला लेते हैं हम वन वन, तो ए वन वन देखो, तो ए वन वन के लिए क्या होगा, minus one to the power one plus one that is two, तो माइनस वन का वन हो जाए, स्क्वायर हो जाएगा वन। फिर ए वन टू देखो, वन टू के लिए होगा minus one, one plus two that is three, तो वो हो जाएगा माइनस वन। फिर ए वन थ्री देखो, तो इसके लिए हो जाएगा minus one raise to three, तो वो sorry minus one raise to four, तो ये हो जाएगा वन। इसी तरह से ए टू वन देखो, टू वन के लिए होगा minus one whole raise to three, तो हो जाएगा minus one. A two two देखो, टू टू के लिए होगा माइनस वन का four that is one. A three three, A two three देखो, तो वो हो जाएगा minus one raise to five, तो वो हो जाएगा माइनस वन। फिर इसी तरह से ए थ्री वन देखो, तो वो हो जाएगा minus one raise to four that is one. और ए थ्री टू देखो, तो वो हो जाएगा Minus one whole raise to five that is minus one, and last A three three देखो तो वो हो जाएगा minus one raise to six that is one. तो इस तरह से साइन आएंगी, ठीक है। और कैसे याद रखना है इसको, देखो यहाँ पे समझाता हूँ। एक ये हमारा है, तो उसमें जो ये मैं जो डायमंड ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, डायमंड वाला जो जितने एलिमेंट्स है ना वो माइनस है, ये माइनस है, ये माइनस है, ये माइनस है और ये माइनस है, बाकी सारे प्लस है, ठीक है, बाकी सारे प्लस है। I hope सबको समझ में आया होगा। This is the reason कि हम लोगों ने जब Determinants ओपन किया था फर्स्ट रो से, तब हमने ये दो वैल्यू प्लस ली थी और यहाँ पे माइनस मल्टीप्लाई किया था। I hope सबको समझ में आया होगा। इसी तरह से अगर आप सेकेंड रो से मल्टी ओपन करना चाहते हो तो आपको ये दो वैल्यू माइनस लेनी पड़ेगी और ये वैल्यू प्लस लेनी पड़ेगी। अगर आप थर्ड रो से मल्टी ओपन करना चाहते हो तो आपको ये वैल्यू, ये दोनों प्लस लेनी पड़ेगी, ये माइनस लेनी पड़ेगी। अगर आप फर्स्ट कॉलम से ओपन करना चाहते हो तो ये और ये वैल्यू प्लस लेनी पड़ेगी, ये वाली माइनस लेनी पड़ेगी। अगर सेकंड कॉलम से ओपन करना चाहते हो तो ये दोनों माइनस लेनी पड़ेगी, ये प्लस लेनी पड़ेगी। और अगर थर्ड कॉलम से ओपन करना चाहते हो तो ये दोनों प्लस लेनी पड़ेगी और ये माइनस लेनी पड़ेगी। तो ये डायमंड शेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन सारी जगह पे को फैक्टर्स नेगेटिव आते हैं, ठीक है, ओके। तो यहीं पे वो दिखाया है C one one C I J that is cofactor का जनरलाइज फॉर्म है, C I J is equal to minus one whole raise to I plus J into M I J, ठीक है। तो अगर आपको कोई पूछ ले, आ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में यहीं पे पूछ लेता हूँ। अगर आपको मैं पूछूं कि कौन से एलिमेंट के लिए माइनर और को फैक्टर सेम होगा तो आप मुझे बताओ। तो देखो यहाँ पे वन है तो ए वन वन के लिए जो मैं डार्क पॉइंट कर रहा हूँ, A one one minor and cofactor दोनों सेम। सिमिलरली यहाँ पे भी माइनर और को फैक्टर दोनों सेम, सिमिलरली यहाँ पे भी दोनों सेम, सिमिलरली यहाँ पे भी दोनों सेम, सिमिलरली यहाँ पे भी दोनों सेम, ठीक है। पांच वैल्यूज के लिए वो होगा same, five values it will be same. और उसके अलावा जो बच्चा है मेरे पास, ठीक है, मतलब this values, देखो डायमंड बन रहा है आपके सामने बनाया, देखो तो ये डायमंड वाली वैल्यूज होगी नेगेटिव, तो मतलब चार के लिए वो होगा minus of the minor. I hope सबको ये चीज समझ में आई होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और जो एग्जाम्पल है वो देखते हैं। एग्जाम्पल लिया है हमने कि the cofactor of three in the determinant. तो यहाँ पे थ्री कहाँ है बताओ बताओ बताओ, थ्री कहाँ है, यहाँ है। तो ये तो ये तो डायमंड पे आता है, तो डायमंड पे हमारा आ जाता है माइनस साइन। आप ये तो ये तो आपको याद रखना ही है, minus one whole raise to I plus J. तो हर बार आप क्या यार पुट करोगे कि माइनस वन ये फर्स्ट रो है तो यहाँ पे वन पुट करो, फिर सेकंड कॉलम है तो टू पुट करो, तो ये हो गया माइनस वन की three that is minus one. सबको पता है, इसलिए माइनस साइन मैंने पहले ही लगा दिया है। मैंने बताया कि आपको ये डायमंड में है तो माइनस साइन लगा दो, आपको ये हर बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब ये इस रो में है, इस कॉलम में है, मिटा दिया तो बचा four seven one five, four four five one seven, four five one seven, और सिंप्लीफाई किया तो this into this minus this into this, तो ये आ गया माइनस ट्वेंटी थ्री।
This is my answer, this is my cofactor of three. Okay, I hope सबको ये भी समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अरे भैया क्या लाइन लिख दी है, वाह बहुत ही सुंदर line. The sum of the products of the elements of the any row और column with the cofactors of the corresponding elements of any row और column is equal to value of determinant. वाह बहुत ही सुंदर वाक्य है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि द सम ऑफ, मतलब sum of product of the element of any row, मतलब कि product of element of any row, मतलब लेट्स अज्यूम फर्स्ट रो, तो फर्स्ट रो का एलिमेंट है टू थ्री एंड माइनस वन। क्या है, two three and minus one, okay तो two three and minus one, तो टू थ्री एंड माइनस वन, ठीक है, ये एलिमेंट्स है। Elements multiply with, multiply with elements of any row और कॉलम विथ द कोफैक्टर्स। तो यहाँ पे इसका कोफैक्टर आएगा, यहाँ पे इसका कोफैक्टर आएगा और यहाँ पे इसका कोफैक्टर आएगा। तो ये जो सिंप्लीफाई देता है, this is nothing but its determinant की वैल्यू, दैट इज डी। और इसीलिए देखो, आ, मैं जब आपको बताया था कि हम ये टू लिखते हैं फर्स्ट, फिर जो बचा वो लिखते हैं रो कॉलम छुपा के, फिर यहाँ माइनस साइन हमने बताई थी, क्यों? क्योंकि ये कोफैक्टर में यहाँ पे माइनस साइन आ जाती है, ठीक है, याद करो, क्योंकि ये सेकंड एलिमेंट है, सेकंड एलिमेंट में माइनस साइन आ जाती है, तो यहाँ पे माइनस आ गया। इसी तरह से थ्री लिखा और ये माइनर हो गया, और यहाँ पे तो ये तो माइनस वन, इसका एलिमेंट के अंदर माइनस वन है, तो प्लस लिखूंगा मैं यहाँ पे माइनस वन इंटू इसका माइनर, तो ये मेरा Determinants की वैल्यू है। इसी तरह से अगर मुझे Determinants की वैल्यू फाइंड करनी हो फोर जीरो फाइव के तरीके से, तो देखो यहाँ पे तो माइनस फोर लिखूंगा मैं और फिर इसका माइनर, फिर प्लस जीरो लिखूंगा मैं इसका माइनर, और फिर प्लस फाइव लिखूं, सॉरी माइनस फाइव लिखूंगा और इसका माइनर, ठीक है। मैं ऑलरेडी साइन लगा दी है यहाँ पे दोनों जगह माइनस माइनस, इसलिए मैं यहाँ पे माइनर बोल रहा हूँ। अगर मैंने साइन नहीं लगाई है तो मैं क्या बोलूंगा, four into cofactor of four plus लिखने के बाद zero into cofactor of zero plus five लिखने के बाद को फैक्टर ऑफ जीरो। अब आप को फैक्टर बोल रहे हो तो को फैक्टर में आपको पता है कि फोर के को फैक्टर यहाँ पे है फोर, तो उसके को फैक्टर में माइनस साइन आ जाएगी, इसका को फैक्टर में प्लस साइन आएगी और इसके को फैक्टर में माइनस साइन आएगी। आई होप ये चीज सबको समझ में आया होगा। तो आप फर्स्ट रो से सॉल्व करो, सेकंड रो, रो से सॉल्व करो, फर्स्ट कॉलम से सॉल्व करो, थर्ड कॉलम से सॉल्व करो, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर हर बार आपका सेम आएगा, that is D. Last next time हम लोग एक Determinants लेंगे, मैं आपको छः के छः तरीके से सॉल्व करके दिखाऊंगा कि आंसर हमारा सेम आ रहा है, ठीक है। तो क्या बता रहा है यहाँ पे, फिर से बता रहा हूँ कि Any the sum of the product of the elements of any row और कॉलम, ठीक है, ध्यान से सुनना, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये। The sum of the product of any element of row और कॉलम, कोई भी ले सकते हो आप, with the cofactors corresponding to that element. अगर मैं टू ले रहा हूं तो टू का ही कोफैक्टर मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस वन का मल्टीप्लाई नहीं करना है। मतलब टू के साथ उसका कोफैक्टर, थ्री के साथ उसका कोफैक्टर, माइनस वन के साथ उसका कोफैक्टर, मतलब एनी एलिमेंट ऑफ रो और column multiply with its respective cofactors और उसका समेशन, तो वो हमें देगा value of determinant. I hope सबको समझ में आया होगा। तो इसके साथ हमारा आज का लेक्चर समाप्त होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, that is property of determinants. तो till then thank you for watching this video guys. अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया है तो वीडियो को Like करना ना भूले, वीडियो को Share कर दीजिए, Comment कर दीजिए। तीन चैप्टर हमने हमारे Full Course कंप्लीट कर चुके हैं, हमारा रैंक बूस्टर सीरीज भी साइमल्टेनियसली चल रहा है और ये हमारा फोर्थ चैप्टर है। जो लोग JEE 2021 के लिए पढ़ रहे हैं उसके लिए तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सारा का सारा Maths कंप्लीट हो जाएगा तब तक के लिए। सो वीडियो पे Comment करें, Share करें और Like कर दीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।